Hello everyone, welcome again to Learn with Itiman. देखिए, बच्चों के सामने ये समस्या आ रही है कि REET का रिजल्ट जो कि अप्रैल माह के जो अंतिम सप्ताह में जारी होना है, तो वह अब जारी नहीं हो पाएगा। मई में जाकर जो है इसके परिणाम आएंगे। कारण क्या है कि REET के जो प्रश्न हैं, REET मेंस में जो प्रश्न पूछे गए हैं, उन पर बच्चों ने काफी जो है वो बच्चों ने आपत्तियां दर्ज कराई हैं। तो हर एक प्रश्न पर जो है बोर्ड को नजर डालनी पड़ेगी, उसके बाद जो है रिजल्ट आउट किया जाएगा, क्योंकि एक प्रश्न जो है वह किसी भी बच्चे के लिए जो है फायदा या नुकसान दोनों ही हो सकता है। ठीक है, एक प्रश्न पर जहां दो अंक मिलते हैं तो वहां पर बच्चों का जो है भविष्य बन भी सकता है और बिगड़ भी सकता है। तो आपने इतना जो है वेट किया है तो थोड़ा सा और वेट जो है वो आप कर लें, क्योंकि आपत्तियां जो है वो आप देखेंगे काफी संख्या में आई हैं। वहीं पर दूसरी ओर जो है राजस्थानी भाषा के जो प्रश्न पूछे गए हैं, ये प्रश्न जो है यह भी हमारे सामने है। तो हाई कोर्ट तक तो ये बात जो है वो चली गई है। अब जो है हाई कोर्ट ने बोर्ड से जो है इस चीज का जवाब मांगा है, क्योंकि राजस्थानी भाषा जो है वो आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं है, तो उसके जो है उस लैंग्वेज को जो है वो है प्रयोग नहीं किया जा सकता। ये बिल्कुल सत्य बात है। लेकिन कहीं ना कहीं बच्चों के जहां पर आंसर सही है राजस्थानी भाषा के सभी प्रश्न, तो उन बच्चों के लिए भी है कि यदि जो है राजस्थानी भाषा को शामिल नहीं किया जाएगा तो बच्चों के मार्क्स जो है वह भी कम हो जाएंगे, तो वहां पर बच्चों को जो है इसकी जो हानि है वह उठानी पड़ेगी। तो अगर हम देखते हैं तो कहीं ना कहीं बच्चों का नुकसान ही है, ठीक है, नुकसान ही है, गलती जो है वो बोर्ड की है और नुकसान बच्चों को उठाना पड़ता है। तो ये चीज जो है वो बोर्ड को सोच समझकर जो है इसका फैसला लेना होगा। इतने प्रश्नों पर जो आपत्तियां आई हैं, ये लोग जो है वो प्रश्न जो है वो किस तरीके से जो है बनाते हैं, इतना टाइम लिया जाता है, फिर भी जो है वो प्रश्न गलत जो है छप जाते हैं, तो ये बहुत बड़ी जो है वो मिस्टेक होती है, क्योंकि उनके ऊपर जो है वो जिम्मेदारी होती है बच्चों की, बच्चों के भविष्य के साथ जो है ये खिलवाड़ कर जाते हैं। तो ये चीज जो है इनको सोचनी चाहिए। काफी टाइम हो गया है कि जो है भर्ती जो है वो पहले आई नहीं, और जब आई तो वो रद्द हो गई, और उसके बाद जो है वो दोबारा से जो है वो रिजल्ट आने में काफी टाइम लग रहा है। कितनी सारी गलतियां जो हैं ये लोग कर जाते हैं, इनको पता नहीं चलता है। तो इस चीज पर इनको जो है वो है गौर करना चाहिए। तीसरी कंडीशन ये आती है कि जहां पर सेकंड ग्रेड का जो एग्जाम है, जो फर्स्ट पेपर था जीके का, तो वह आउट हुआ है। अब एक आउट हुआ है, यानी कितने आउट हुए हैं कुछ नहीं कहा जा सकता। एक व्यक्ति पकड़ा गया है, पता नहीं कितने व्यक्तियों तक जो है वो प्रश्न जो है वो प्रश्न पत्र जो है वो पहुंचा है।
कई बच्चे जो हैं जिन्होंने मेहनत नहीं की है और उनकी job लग जाएगी, ये कंडीशन भी आ जाती है, जो मेहनत करते हैं वो फिर से जो है वो बैठ जाएंगे। ठीक है, तो यहां पर भी बच्चों का ही नुकसान है। ठीक है, किसी का कुछ नहीं बिगड़ बिगड़ रहा है, ना बोर्ड वालों का बिगड़ रहा है, ना सरकार का बिगड़ रहा है, घुमा फिरा कर बच्चों का ही बिगड़ता है। तो ऐसी कंडीशन में जो है सोच समझकर हर जगह जो है वो फैसला इनको लेना होगा, क्योंकि बच्चों का जो है वो भविष्य बहुत ज्यादा खतरे में है। इतने सालों तक जो है वेट करने के बाद भी जो है जब फल की जो चाह है बच्चों ने की है कि रिजल्ट जो है वो अब हमें पॉजिटिव मिलेगा, वहां पर भी जो है प्रश्न खड़ा हो रहा है, चाहे सेकंड ग्रेड की बात करें चाहे REET की बात करें। तो रिजल्ट जो है कोई बात नहीं, एक हफ्ते या दो हफ्ते अगर डिले होता है तो हो जाने दो, ज्यादा फिक्र मत करिए इसकी, लेकिन बिल्कुल जो है यहाँ पर पॉजिटिव रिस्पॉन्स आना चाहिए। बोर्ड की तरफ से जो है हर चीज सोच समझकर जो है वो फैसला लेना चाहिए, किसी भी बच्चे का जो किसी भी कंडीशन में नुकसान ना हो, ऐसा ही हो। ठीक है, और जिन बच्चों ने वाकई में मेहनत की है पूरे साल जो है वो बहुत जो है वो कड़ी मेहनत करके समय निकालकर, जिनकी उम्र जो है ये समझिए किसी की उम्र तो जो है वो लास्ट ही होगी कि जो लास्ट बार ही जो है वो एग्जाम दे पाएंगे, ऐसी भी कंडीशन हुई होगी, तो उन बच्चों का सिलेक्शन तो होना ही चाहिए क्योंकि उनको आगे मौका नहीं मिलेगा। तो ये चीजें जो है वो बोर्ड को सोचनी समझनी होगी, ऐसा नहीं है बच्चों के साथ जो है वो आप खिलवाड़ नहीं कर सकते हो। तो आप खुद देख रहे हैं जिन्होंने जो है वो धांधली जो है वो की है, पेपर आउट करवाया है, चाहे कितने भी जो है बड़े व्यक्ति रहे हों तो वो भी सामने आ रहे हैं, उनको भी पकड़ा गया है। एक बार उन्होंने अच्छे से जो है अपना जो है खूब उन्होंने जो है वो इससे धन कमाया है, लेकिन इससे क्या हुआ है, इज्जत तो उनकी खराब हुई है, साथ में जो है उनको पैसों का भी भारी जो है वो नुकसान भी उठाना पड़ेगा, यहां तक कि उनको ही नहीं उनके बच्चों को भी उठाना पड़ेगा। तो किसी को भी ये करने का जो है वो अधिकार नहीं है, बच्चों के साथ जो है जो खिलवाड़ करते हैं किसी को भी अधिकार नहीं दिया गया है। ठीक है, तो ये चीज जो है वो अब नहीं करनी चाहिए, ये बहुत ही जो है वो गलत बात है। केवल मेहनत का जो है वो फल बच्चों को मिलना चाहिए। यहां तक कि हम देख रहे हैं कि पिछले कई सालों से जो है राजनीति में जो है वो एग्जाम फंसते जा रहे हैं, तो ये चीज जो है वो गलत हो रही है। तो अब जो है ये वीडियो बनाने का मेरा मकसद यही है कि REET का रिजल्ट जो अप्रैल के लास्ट वीक में आना था, अब वो जो है मई में आएगा। कोई बात नहीं, थोड़ा सा डिले हो रहा है, लेकिन जो आपत्तियां दर्ज कराई हैं उन पर बच्चों को पॉजिटिव रिस्पॉन्स चाहिए। राजस्थानी भाषा के जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उस पर बोर्ड को जवाब देना होगा। बच्चों ने जो आंसर सही किए हैं जिन बच्चों ने, उनको भी नुकसान नहीं हो, और जिन बच्चों ने आपत्ति दर्ज कराई है उनको भी नुकसान नहीं हो, ऐसा कोई फैसला जो है इनको लेना ही पड़ेगा।
तब जाकर जो है वो REET का रिजल्ट जारी होना चाहिए। तब तक बच्चे वेट कर सकते हैं, ठीक है। अब जो है कई बच्चे जिनका पेपर ही खराब हुआ है या फर्स्ट टाइम जो है वो अब REET प्री की जो है तैयारी करेंगे, तो उन बच्चों के लिए ये है कि अभी से ही तैयारी शुरू कर दीजिए, क्योंकि कुछ भी नहीं पता है, फटाफट से नोटिफिकेशन आ जाता है और एग्जाम की डेट जो है वह ये लोग दो ढाई महीने या तीन महीने कभी कभी जो है वो देते हैं, जिससे कि तैयारी अच्छी नहीं हो पाती है। सिलेबस काफी ज्यादा है और जो बच्चे अभी टाइम वेस्ट करेंगे आगे जाके उनको जो है वो बहुत लॉस होगा। अभी से ही तैयारी शुरू कर दीजिए। ncert बुक जो है, rajasthangk जीके की बुक जो है वो अभी से पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, आपके में यही आने वाला है, इससे बाहर नहीं आएगा, ठीक है। REET प्री का जो एग्जाम होगा, REET पात्रता परीक्षा जो है उसका जो एग्जाम होगा उसमें यहीं से प्रश्न आएंगे। ncert बुक और rajasthangk जीके जो हमारा राजस्थान की बुक है इसको पढ़ना चालू कर दें। चैनल पर पढ़ाई ही जा रही है और अगर आप जो है वो खुद बुक मार्केट से लेके आते हैं तो उससे पढ़िए, कैसे भी पढ़िए, अभी से स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि लास्ट टाइम पे भीड़ जो है वो इतनी हो जाती है, हर कोई एक ही चीज की तैयारी करता है, तो वहां पर जो है अपने आप को अच्छा साबित करना जो है वो संभव नहीं हो पाता है। तो इसके लिए आप लोग जो है वो बहुत मेहनत करें ताकि जो है एक बार में ही जो है वो आपका क्लियर हो जाए, आपको सोचना ना पड़े, ठीक है। नेक्स्ट थर्ड ग्रेड भर्ती जो है वो कब तक आएगी? देखिए सबसे पहले REET प्री का एग्जाम होगा, REET पात्रता परीक्षा होगी, उसके बाद थर्ड ग्रेड का आएगा। अभी जो है वो इस साल जो है वो आना संभव ही नहीं है, क्योंकि कई बच्चे जो है वो जो कि पात्र नहीं थे तो वो भी बैठे हुए हैं, नए बीएड किए हुए लास्ट ईयर के जो बच्चे हैं वो भी बैठे हुए हैं, ठीक है। सबसे पहले REET प्री का एग्जाम होगा, उसके बाद जो है वो REET मेंस का आएगा। तो सबसे पहले REET प्री के लिए जो है वो तैयारी स्टार्ट कर दें। अब जो है बच्चों, जो बच्चे जो है एग्जाम देकर बैठे हैं तो उनके माइंड में ये है कि आपको समझ में ही नहीं आ रहा है कि अब हमें जो है वो क्या करना चाहिए। तो देखिए टाइम को जो है वो वेस्ट तो ना करें, क्योंकि बार बार जो है इन चीजों के बारे में सोचना कि अभी जो है रिजल्ट नहीं आया, अभी जो है रिजल्ट आ जाएगा उसके बाद हम जो है सोचना स्टार्ट करेंगे, तो काफी जो है वो लेट हो जाता है। क्योंकि पचास परसेंट बच्चे जो हैं जैसे ही एग्जाम हो जाता है कुछ दिन रेस्ट करते हैं और फिर से स्टार्ट हो जाते हैं। टाइम टेबल जो है वो बनाएं अपना, जिस तरीके से आप लोगों ने अभी टाइम टेबल बनाया था और उसके अकॉर्डिंग आप लोग जो है वो एक एक घंटा या दो दो घंटा देकर जो है अपना सब्जेक्ट जो है वो पढ़ रहे थे, तो उसी तरीके से जो है वो दिन में तीन चार घंटे जो है वो आप लोग बुक को जो है रीड कर सकते हैं। बुक जो है वो आप लोगों को यूट्यूब चैनल पर लर्न विद दीप्तिमन पर मैं आप लोगों को ncert बुक जो है वो सिक्स क्लास की कंप्लीट करा चुकी हूँ, उसको आप पढ़िए। सेवंथ क्लास चल रही है। इसी तरीके से rajasthangk जीके की, हमारा राजस्थान की जो बुक है जो कि आपके एग्जाम में आएगी, आएगी ही, और पिछली बार भी आई है और हर बार आएगी, ठीक है। rajasthangk जीके जो मस्ट है, तो आप लोग जो है वो उसको पढ़ना स्टार्ट करिए। वन लाइनर क्वेश्चन जो है उनको याद करिए, धीरे धीरे जो है इनको कवर करते चलिए, तभी जो है सिलेबस कंप्लीट हो पाता है। जो पहले से ही तैयारी करता है तो उसका जो जब नोटिफिकेशन आता है तब ये समझिए उसकी रिवीजन स्टार्ट होती है, ठीक है। जो नोट्स वो बनकर उसके तैयार हो जाते हैं तो उसको वो पढ़ना स्टार्ट करता है, याद करना स्टार्ट करता है। तो अभी जो है वो बुक रीड करिए, चाहे आप आगे जो है वो रीट प्री की तैयारी करेंगे, सेकंड ग्रेड की करेंगे, संस्कृत डिपार्टमेंट की जो आई है वैकेंसी, 1stgrade की जो वैकेंसी है वो तो आपको काफी देखने को मिलेगी, वो आप बुक पढ़िए। अभी केवल रीडिंग करना स्टार्ट करिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही आगे की ओर बढ़ते हुए। Thank you.